हाय गाइस, आज मैं आप लोगों से सेवई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही सिंपल सेवई रेसिपी है और बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप अच्छी तरह देखना, एंड तक देखना, ज़रा भी स्किप मत करना। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सेवई बनाने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ मैंने seviyan ले ली है। ये जो है एक पैकेट डेढ़ सौ ग्राम की है। तो यहाँ मैंने दो पैकेट seviyan ली है, यानी टोटल यहाँ मैंने 300 ग्राम seviyan ली है। कुछ dry fruits ले लिए हैं और ये देखिए मैंने चार से पाँच इलायची को क्रश कर लिया है। फूड कलर लिया है, ये orange food colour है, हाफ टी स्पून लिया है मैंने। दो बड़े चम्मच यहाँ मैंने ghee लिए हैं और शक्कर ली है। तो ये जो शक्कर है ये मैंने देखिए इस कप से दो कप शक्कर ली है। तो इतने ingredients लगेंगे हमें यहाँ पे सेवई बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक बर्तन ले लेना है और इसमें हम sugar सिरप रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हमें जो पानी है सेवइयों के हिसाब से डालना है, क्योंकि मैंने 300 ग्राम यहाँ पे seviyan ली है तो यहाँ पे हमें तीन कप से थोड़ा सा ऊपर पानी डालना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने थ्री एंड हाफ कप पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे फूड कलर। तो ये orange food colour है, हाफ टी स्पून है, इसे हम डाल देंगे। तो फूड कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे शक्कर। तो ये दो कप शक्कर है, इसे हम डाल देंगे। शक्कर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर। तो ये चार से पाँच इलायची को मैंने क्रश कर लिया है और इलायची पाउडर डाल के हम यहाँ पे सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसे हम पकने के लिए रख देंगे हाई फ्लेम पर। तो देखिए यहाँ पे मैंने आठ से दस मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर पका लिया है और sugar सिरप जो है हमारी बिल्कुल यहाँ पे रेडी है। अब हमें यहाँ पे फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम एक बर्तन लेंगे और इसमें हम डालेंगे ghee. तो ये दो बड़े चम्मच यहाँ मैंने ghee लिए हैं, इसे हम डाल देंगे। ghee डालने के बाद इसमें हम डालेंगे कुछ dry fruits. तो यहाँ मैं सबसे पहले देखिए dry coconut डाल रही हूँ। तो कोकोनट जो लोग डाल रहे हैं तो यहाँ पे जो है हल्का सा हम यहाँ पे लाइट ब्राउन होने तक इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, क्योंकि जो कोकोनट जब फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाएगा तो उससे जो सेवइयों में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम कुछ dry fruits डाल देंगे। तो dry fruits बिल्कुल आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, आपको जो भी डालना है आप यहाँ पे dry fruits ऐड कर लीजिए और इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे seviyan. तो सेवैयों को देखिए यहाँ मैंने छोटा छोटा सा देखिए मैंने यहाँ पे तोड़ लिया है, इसे हम डाल देंगे। seviyan डालने के बाद हमें यहाँ पे सेवैयों को थोड़ा सा भून लेना है। Ghee के साथ जब हम यहाँ पे seviyan भून लेते हैं तो बहुत अच्छा सेवैयों में टेस्ट आता है। तो इसलिए यहाँ पे हम थोड़ा सा भून लेंगे, बिल्कुल ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो से तीन मिनट के लिए हम यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर इसे भून लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने सेवैयों को भून लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे sugar सिरप। तो जो sugar सिरप हमने बनाई है हम इसमें ऐड कर देंगे। और sugar सिरप ऐड करने के बाद अब हमें यहाँ पे सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेना है और इसे मिक्स करके अब हम कवर करके रख देंगे पकने के लिए। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पर कवर करके रख देना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बस तीन से चार मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और अभी भी ये थोड़ी सी गीली है तो बस हमें यहाँ पे एक से दो मिनट के लिए और पका लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने सेवैयों को दो मिनट के लिए पका लिया और ये बिल्कुल रेडी है। थोड़ी सी गीली रहेगी तो ही हमें यहाँ पे फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, क्योंकि बाद में जो है seviyan वो थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। तो इसे अब हम सर्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सर्व कर लिया है। सर्व करते हुए इसे थोड़ा सा dry fruit से गार्निश कर लीजिए। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.